हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल पटेल एकेडमी में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा बारहवीं का ये हिंदी हिंदी सब्जेक्ट है और ये सत्र 2021-22 का अर्धवार्षिक परीक्षा का ये दोस्तों ये ओरिजिनल पेपर है। जहाँ से जहाँ तक हो सकता है ये ओरिजिनल है, मतलब ये ओरिजिनल पेपर है ही, इसलिए जो भी सभी बच्चे इस पेपर को ध्यान से पढ़ के जाएं। इसका पूर्णांक अस्सी का, इसका टाइम तीन घंटे का है। दोस्तों जो हमारे चैनल में नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इसमें कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक के सभी सब्जेक्ट के मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन डाले जाते हैं एवं इसमें रियल पेपर भी डाले जाते हैं। जैसे हमें जिस विषय का रियल पेपर मिलता है वो डाले जाते हैं। चलिए देखते हैं, कुछ में कुछ निर्देश दिए गए हैं, कुछ निर्देश हैं, देख लो। ये फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, ये कुछ निर्देश दिए गए हैं, इन्हें ध्यानपूर्वक पढ़ लेना। चलिए देखते हैं क्वेश्चन। इसमें पहला जो क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है सही विकल्प चुनकर लिखिए। उसका फर्स्ट है, एक गीत कविता में समय को माना गया है। इसमें चार ऑप्शन दिया गया है, स्थिर, सेकंड है भयानक, तीसरा है परिवर्तनशील एंड लास्ट है तीव्र। इसका जो भी आंसर सही हो, यदि तुम्हें इन सभी क्वेश्चनों के आंसर चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इसमें सेकंड है जो लेखक ने बाजार दर्शन पाठ में यूरन वाले को अकिंचका कहा है, इसका अर्थ है पहला है अर्थहीन, दूसरा है व्यापारी, तीसरा है भिखारी एंड चौथा है ठग। तीसरा है द्विवेदी युग का महाकाव्य। इसमें भी चार ऑप्शन है, आ है कामायनी, बा है प्रिय प्रवास, सा है कवितावली एंड the है रामचंद्रिका। चलिए देखते हैं इसका चौथा क्वेश्चन है, भारतेंदु युग के निबंधकार है। इसमें भी चार ऑप्शन दिए गए, हजारी प्रसाद द्विवेदी, दूसरा है प्रताप नारायण मिश्र, तीसरा है रामचंद्र शुक्ल एंड चौथा है विद्यानिवास जी। इसमें जो पांचवा क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो में कुएं थे, कितने कुएं थे? फर्स्ट इसमें भी चार ऑप्शन है, पहला है दो सौ, सेकंड है सात सौ, तीसरा है पाँच सौ एंड लास्ट है आठ सौ, आठ सौ कुएं थे। चलिए इसका लास्ट क्वेश्चन है, संपादन के तत्वों में वस्तु परकता का अर्थ है सत्यता, काल्पनिकता, प्रमाणिकता एंड लास्ट है अनुभव। दोस्तों ये वीडियो रियल है, जहाँ से जहाँ तक ये पेपर ओरिजिनल पेपर, इसलिए सभी इसको पढ़ कर ही जाएं। और वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक जरूर करें। सेकंड क्वेश्चन, रिक्त स्थानों की में सही शब्द चुनकर लिखिए। ये हो गया। पहला है आनंद यादव का पूरा नाम खाली स्थान है। इसमें खाली स्थान में दो दो ऑप्शन दिए गए हैं, आनंद राम यादव एंड आनंद रतन यादव। सेकंड क्वेश्चन है, पत्रकारिता का मूल्य तत्व है प्रत्याशा है या जिज्ञासा, इसमें भी दो ऑप्शन दिए गए हैं। तीसरा है विभत्स रस का स्थायी भाव जुगुप्सा या विस्मय। एंड चौथा क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी निबंध का प्रारंभ खालिस्तान युग से माना जाता है, द्विवेदी युग या फिर भारतेंदु युग से माना जाता है। पांचवा, इसमें पांचवा है रात्रि की भीषणता को खालिस्तान ललकारिता ललकारती है थी, पहलवान की ढोला या फिर दूसरा है लुट्ठन की हुकार। इसमें छठा क्वेश्चन है, लेखक ने काल्पनिक जगत की वस्तु खालिस्तान को माना है, उदारता या प्रतिकार। एंड लास्ट है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, कविता में दिन का पंथी को माना गया है, राही या फिर सूर्य। चलिए देखते हैं तीसरा क्वेश्चन है, सही जोड़ी बनाइए या फिर सही जोड़ी मिलान कीजिए, जो भी है। तीसरा है, इसमें पांच सही जोड़ी दिए गए हैं। पहला बात सीधी थी पर, सेकंड है पहलवान की ढोलक, तीसरा है कहानी, चौथा है सिल्वर वेल्डिंग, पांचवा है बुरी तरह हा, हारना, एंड लास्ट अतीत में दबे पांव। इसके सामने कुछ आंसर दिए गए हैं, उसका सही मिलान करना। पहला है ओम थानवीर, सेकंड है मुंह मुंह की खाना, तीसरा है हरिवंश राय बच्चन, चौथा है कुंवर नारायण एंड पांचवा है मुंह ताकते रहना, छठा है मनोहर श्याम जोशी एंड देश काल वातावरण और लास्ट है फणीश्वर नाथ रेणु। चलिए देखते हैं सत्य सत्य लिखिए, सत्य सत्य लिखिए। इसमें पहला है कैमरे में बंद अपाहिज कविता दूरदर्शन वालों का व्यंग्य है। सेकंड है नाटक का प्राण तत्व संवाद को कहा जाता है। तीसरा है भक्तियन सत्यवादी हरिश्चंद्र नहीं बन सकी। एंड चौथा है जिसका कोई शत्रु नहीं होता उसे अजात शत्रु कहते हैं। पांचवा है सिंधु घाटी सभ्यता में कपास पैदा होती है। एंड लास्ट रामधारी सिंह दिनकर प्रयोगशाला के जनक जनक माने जाते हैं। दोस्तों ये ओरिजिनल रियल पेपर है, इसलिए सभी से पढ़ के जाएं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। ये ये है नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। पहला क्वेश्चन देखेंगे, रेखा चित्र अंग्रेजी के किस शब्द का हिंदी अनुभव है, अनुवाद है। सेकंड है वर्ण किसे कहते हैं। एंड तीसरा है मैं मैं शैली का प्रयोग किस प्रकार के लेखन में किया जाता है। चौथा है जब सब्जी लेकर यश यशोधर बाबू घर पहुंचते तो उनकी दशा कैसी थी। एंड पांचवा है महादेवी वर्मा जी ने भत्तियन का नामकरण क्या देखकर किया। एंड छठा है प्रातः कालीन नीला आकाश किस के जैसा बताया गया है।
सातवां है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में कवि को हताशा और निराशा का क्या कारण है? चलिए देखते हैं अति लघु उत्तरीय, अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन है जो देखते हैं, दो दो नंबर के क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छठा है, भाषा को सहूलियत से बर्तन से क्या अभिप्राय है? सेकंड है, शीतल वाणी, शीतल वाणी में आग से कवि का आशय स्पष्ट कर लिखिए उसके अथवे में। क्वेश्चन नंबर सातवां है, प्रयोगवादी कविता की कोई दो विशेषताएं लिखिए। एंड इसके अथवे में दिया गया है, भारतेंदु युग की कोई दो विशेषताएं लिखिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठवां है, भक्तियन के चरित्र की कोई दो विशेषताएं लिखिए। एंड उसके अथवे में है, लुट्टन पहलवान ने ढोल को अपना गुरु क्यों कहा? एंड क्वेश्चन नंबर नौवा है, संस्मरण और रेखा चित्र में कोई दो अंतर लिखिए। उसके अथवे में दिया गया है, कहानी और उप-, उपन्यास में कोई दो अंतर लिखिए। ये हो गया क्वेश्चन नंबर दसवां तुम्हारी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, इसके अथवे में दिया गया है, सिंधु सभ्यता साधन संपन्न थी पर उससे मानवता का आडंबर नहीं था, कैसे? एंड क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा देखते हैं, स्तंभ लेखन किसे कहते हैं? कविता लेखन की कोई दो घटक लिखिए। क्वेश्चन नंबर बारहवा देखते हैं, रस कुछ अच्छा अच्छा नहीं दिख रहा इसलिए पढ़ के सब बोले बताए दे रहा हूँ। रस की परिभाषा लिखते हुए उसके अंगों के नाम लिखिए। उसके अथवे में दिया गया है शांत रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। दोस्तों ये रियल पेपर है, ओरिजिनल पेपर है, इसलिए इसे सभी पढ़ के जाएं। क्वेश्चन नंबर तेरहवा है, भ्रांति मान अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। वहीं उसके अथवे में सोरठा छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। क्वेश्चन नंबर चौदहवा है, राज्य भाषा एवं राष्ट्रभाषा में कोई दो अंतर लिखिए। उसके अथवे में दिया गया है मुहावरे एवं लोकगीत में कोई दो अंतर लिखिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों यदि हमारे चैनल में नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसमें डेली रियल पेपर तुम्हें हर सब्जेक्ट के मिलेंगे। इसलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं, निर्देशानुसार वाक्य में परिवर्तन कर लिखिए। पहला, मैं नाश्ता करके दफ्तर जाऊंगा, इसका संयुक्त वाक्य बनाना है। सेकंड है, चोर घर में घुसे और पुलिस आ गई, सब मिश्र वाक्य बनाना है। एंड उसके अथवे में दिया गया है, या फिर इसे कर लें, वाक्य शुद्ध करके लिखिए। खरगोश को काट कर गाजर खिलाओ, या फिर सेकंड है, यहाँ शुद्ध गाय का घी मिलता है। आप दो में से कोई सा भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं, इसमें जो है जीवन परिचय दिया गया है। रघुवीर सहाय तथा शमशेर बहादुर जी का परिचय निम्न बिंदुओं में लिखिए। उनकी दो रचनाएं भाव पक्ष एवं कला पक्ष लिखना है, इन दो दो में से किसी के भी। चलिए देख नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी जीवन परिचय महादेवी वर्मा तथा फणीश्वर ना, नाथ रेणु जी का साहित्य परिचय निम्न बिंदुओं पर लिखिए। या तो तुम महादेवी वर्मा का लिखो या फिर फणीश्वर। इनकी दो रचनाएं, भाषा शैली और साहित्य में स्थान। लास्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सच्चे मित्र विषय पर अनुच्छेद लिखिए या फिर ग्राहक जागरूकता पर अनुच्छेद लिखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जो क्वेश्चन नंबर उन्नीसवा है। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवा है, यहाँ पे कुछ कट गया है। पद्यांश दिए गए हैं, स्वास्थ्य स्वास्थ्य और परम परमार्थ मानव की दो प्रकृतियां हैं, ये वाला पद्यांश दिया गया है। क्वेश्चन है, देख लेना आप। इसका में है, युवक नहीं जो देख संकटों से डर जाता। ये सेकंड इन दो में से देख लेना, जो भी तुम्हें याद हो दो में से पक्का याद करके जाना, ये तुम्हारे पेपर में कल के पेपर में पक्का आएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीसवें में भी सारांश लिखने, काव्यांश का संदर्भ प्रश्न लिखने दिया गया है। पहला है मुझसे मिलने को कौन विकल, या फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट इसमें ऑप्शन दिया गया है आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। दो में से किसी का भी संदर्भ प्रश्न लिख दें, यहाँ दो में से कोई सा भी एक कही जाए, कल ये पक्का आया। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवा देखते हैं, गद्यांश की व्याख्या संदर्भ प्रश्न सहित लिखिए। ये गद्यांश से देख लेना जो तुम्हारी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बाईसवा है, आप नवीन कुमार ए, मतलब ये क्वेश्चन नंबर बाईसवा है, लेटर एप्लीकेशन है। वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रथम अंक आने पर अपनी छोटी बहन को बधाई देते हुए पत्र लिखिए। ये बधाई पत्र हो गया। एंड इसके ऊपर वाले में भी ये एप्लीकेशन लिखने को दिया गया है। अपने मोहल्ले गली की नालियों की समुचित सफाई के लिए नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारियों को पत्र लिखिए। क्वेश्चन नंबर लास्ट जो तेईसवा है, निबंध लिखने के लिए दिया गया है। किसी एक विषय पर डेढ़ सौ शब्दों एक सौ बीस शब्दों में सारगंभित निबंध लिखिए। इसमें कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, प्रदूषण कारण और निदान, राष्ट्रीयता, ये देख लेना, इनमें तुम्हें जो याद हो वो लिख लेना। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तुम्हारे नेक्स्ट सब्जेक्ट के साथ जिसका तुम्हारे पेपर हो। ये पेपर रियर है इसलिए इसे सब पढ़ के जाएं। चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।